ना धूप में सुखाना, ना तेल का काम और ना ही घंटों इंतजार।
Perfect, perfect.
तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मिनटों में तैयार होने वाले एक स्पेशल और इंस्टेंट नींबू के अचार की ऐसी रेसिपी जो आज से पहले ना तो आपने कभी देखी होगी ना बनाई होगी। इसमें टेस्ट आपको बिल्कुल ऑथेंटिक खट्टे मीठे अचार का आएगा, बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। और सबसे अच्छी बात इस अचार की ये है कि मिनटों में तो तैयार होगा ही, जैसे जैसे ये अचार पुराना होता जाएगा ये और भी ज्यादा टेस्टी होता जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Super tasty super healthy instant khatta meetha चटकारेदार nimbu ka achar बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं एक किलो नींबू। सर्दी के मौसम में बाजार में बहुत ही बढ़िया नींबू मिल रहे हैं, बिल्कुल इस तरह के पीले पीले नींबू एकदम बढ़िया साइज वाले हमें अचार बनाने के लिए चाहिए होंगे। बस यहाँ पर नींबू का अचार बनाते वक्त ध्यान रखिएगा, ये हरे वाले जो नींबू होते हैं ना, इन्हें नहीं चाहिए, पीला नींबू होना चाहिए। इसमें बढ़िया रस भी होता है, इसका छिलका ना उतना मोटा नहीं रहता, तो जो अचार है उसे बनाना आसान हो जाता है। तो यहाँ पर नींबू को मैंने पानी से दो से तीन बार बिल्कुल बढ़िया से धो लिया है। अब हम नींबू को देंगे एक छोटा सा ट्रीटमेंट, जिससे कि जो नींबू है वो बिल्कुल चमकदार हो जाएंगे, दाग धब्बे नहीं रहेंगे। आप लीजिए इस तरह से बड़े बर्तन में गर्म पानी और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच नमक। अब सारे नींबू इस पानी में डालकर बिल्कुल बढ़िया से हाथ से रगड़ते हुए साफ कर लेंगे। इससे जो नींबू के छिलके पे दाग धब्बे या जो भी गंदगी होती है वो पूरी निकल जाएगी और nimbu ka achar ज्यादा स्वादिष्ट और बढ़िया बनेगा। तो लीजिए, मैंने सारे ही नींबू को बिल्कुल बढ़िया से धो लिया है। अब एक कपड़े से बिल्कुल बढ़िया से नींबू को पोंछ लेंगे। समय हो तो कुछ देर चाहे तो आप धूप में रख दीजिए या पंखे के नीचे रख दीजिए। बिल्कुल सूखे होने चाहिए नींबू। नींबू में होता है ढेर सारा विटामिन सी, तो ये जो nimbu ka achar है बहुत ही फायदेमंद होता है और, और जैसे जैसे पुराना होने लगता है nimbu ka achar और भी गुणकारी हो जाता है। तो लीजिए, मैंने सारे नींबू को एकदम बढ़िया से पोंछ लिया है। ये देखिए, परफेक्ट नींबू एकदम साफ दिख रहे हैं। क्योंकि आज ये नींबू का khatta meetha achar एकदम सीक्रेट इंस्टेंट वाले तरीके से हम बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना है, आप लीजिए एक बड़ा कोई भगोना या इस तरीके की कढ़ाई लीजिए। इसमें मैंने डाल दिया है लगभग दो गिलास भरकर पानी। पानी को यहाँ मैंने पहले ही उबलने रख दिया था। अब यहाँ पर मैंने लिए ये चावल वाली छानने वाली छलनी, सभी के घर में होती है। छलनी ना भी हो, आपके पास स्टीमर प्लेट हो या इडली स्टैंड हो या सिंपल स्टील की थाली हो तो वो भी ले सकते हैं। इस छलनी पर हम अपने सारे नींबू इस तरह से लगा देंगे। यहाँ पर हमें नींबू को लेनी है स्टीम, क्योंकि हम इसको सात आठ दिन के लिए रखने वाले नहीं है, तुरंत से बनाएंगे मिनटों में अचार को। तो ये बहुत ही बेहतरीन तरीका है, परफेक्ट आपका nimbu ka achar बनेगा, इतना टेस्टी कि आप बाकी सारे तरीके बिल्कुल छोड़ देंगे इस तरीके के आगे। और सारे नींबू इस तरह छलनी पर लगा करके इस पर हम लगा देंगे लिड और मीडियम फ्लेम पर लगभग 20 मिनट के लिए नींबू में लेंगे स्टीम, यानी बढ़िया से नींबू को पका लेंगे भाप में। यहाँ पे जो आपको जरूरी चीज याद रखनी है वो ये कि nimbu ka achar बनाते वक्त किसी भी तरीके का हम आयरन, कॉपर, ब्रोंज इन चीजों का कोई भी बर्तन नहीं लेंगे, क्योंकि एसिडिक रिएक्शन से आपका nimbu ka achar खराब हो जाएगा। टोटल काम आपको स्टील के बर्तन में करना है या फिर हार्ड एनोडाइज्ड वाले बर्तन में करना है। तो चलिए, जब तक नींबू हमारे पक रहे हैं फटाफट बनाते हैं एक सीक्रेट वाला इंस्टेंट अचार मसाला। तो उसके लिए गैस पर आप एक पैन चढ़ाएं। पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ दो बड़ा चम्मच हरी सौंफ, एक छोटी चम्मच जीरा, एक बड़ा चम्मच अजवाइन। नींबू के अचार में अजवाइन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो ये आप जरूर लें। एक छोटी चम्मच लिए साबुत काली मिर्च, आधा छोटी चम्मच लिए मेथी दाना। लो फ्लेम पर बस एक से डेढ़ मिनट रोस्ट करेंगे मसालों को। इससे जो मसाले हैं उनमें जो नमी होगी वो पूरी खत्म हो जाएगी। अचार में बहुत ही सौंधापन आएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा अचार का, अचार ज्यादा दिनों तक चलेगा। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है, बिल्कुल भी ज्यादा हमें मसालों को भूनना नहीं है। बस इस स्टेज पर गैस को बंद कर देंगे, मसालों को ठंडा होने देंगे। अब आप लीजिए एक ग्राइंडिंग जार और ग्राइंडिंग जार में सारे मसाले हम डाल देंगे और बिल्कुल हल्का दरदरा सा, बिल्कुल बारीक फाइन पाउडर नहीं करना है, दरदरा सा मोटा मोटा मसाला रखेंगे तो जब अचार खाएंगे तो ज्यादा टेस्टी लगेगा, क्रंच आएगा मसालों का। परफेक्ट। अब कुछ फ्लेवरफुल मसाले यहाँ मैं और ऐड कर रही हूँ। तो मैं यहाँ डाल रही हूँ दो बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। इससे जो हमारा अचार है उसमें रंगत बहुत बढ़िया आएगी। आप चाहें तो सिंपल वाली मिर्च भी डाल सकते हैं, तो फिर आप एक बड़ा चम्मच मिर्च डालें, क्योंकि कश्मीरी लाल मिर्च ना माइल्ड होती है, इसमें बहुत ज्यादा तीखापन नहीं होता। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून भरकर काला नमक। बहुत अच्छा लगता है ये अचार में, हो तो जरूर डालिएगा। अब इसमें नेक्स्ट जाएगा एक छोटी चम्मच गरम मसाला, स्वाद अनुसार अपना रेगुलर वाला सफेद नमक। तो लगभग मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच के करीब। नींबू के अचार में ना नमक की मात्रा थोड़ी ज्यादा ही अच्छी लगती है, क्योंकि वो उसके खटास को बैलेंस करता है। आधा छोटी चम्मच हींग, आधा छोटी चम्मच डाल रही हूँ कलौंजी। कलौंजी को ना गर्म किया जाता है और ना ही पीसा जाता है, इसी तरह डायरेक्ट डाला जाता है। इसको मंगरेला भी बोलते हैं, अचार वगैरह में जरूर पड़ती है, टेस्टी भी लगती है और अचार को थोड़ा प्रोटेक्ट भी करती है। तो लीजिए, हमारा एक स्पेशल अचार मसाला है बिल्कुल तैयार। चलिए नींबू को चेक कर लेते हैं। लगभग 20 मिनट के करीब हो गए हैं। ये देखिए एकदम बढ़िया से नींबू पक गए हैं। देखिए छूने पर ना एकदम मुलायम आपको दिख रहे होंगे, हल्के हल्के से इसमें क्रैक्स दिखाई देंगे। तो ये इस बात का इंडिकेशन है कि नींबू एकदम बढ़िया से पक गए हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए टाइम थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, यदि आपको लगे कि नींबू भी हार्ड है, उतने पके नहीं है, तो थोड़ी देर और स्टीम ले लें। गैस को बंद करेंगे, छलनी को निकाल लेंगे, नींबू को हल्का ठंडा होने देंगे और बस ठंडा हो जाने के बाद इस तरह से नींबू को कट लगा करके पीसेस में कट कर लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ चार भाग में डिवाइड कर रही हूँ, आप चाहें तो इसको छह या सात में भी डिवाइड कर सकते हैं। और बीज को साथ के साथ हटाते जाएंगे, थोड़े बहुत बीज रह भी जाएं तो कोई परेशानी नहीं है।
लीजिए, मैंने सारे नींबू को कट कर लिया है। अब फटाफट गैस पर चढ़ाएंगे एक कढ़ाई। याद रखिए, कढ़ाई या तो हार्ड एनोडाइज्ड हो या फिर स्टील की हो, एल्युमिनियम वगैरह की कढ़ाई आपको बिल्कुल यूज नहीं करनी, कड़वाहट पे आ जाएगा अचार, पूरा खराब हो जाएगा। कढ़ाई में मैं यहाँ ले रही हूँ 800 ग्राम चीनी, परफेक्ट रहेगी, आप चाहें तो थोड़ी ज्यादा भी कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी, ऐसे समझिए लगभग 8 से 9 चम्मच हम पानी डालेंगे। अब जैसे ये मैं चीनी में बना रही हूँ, आप इसी तरह इसको गुड़ में भी बना सकते हैं, या आधी चीनी आधा गुड़ भी लिया जा सकता है। जो ऑथेंटिक खट्टे मीठे नींबू के अचार का टेस्ट आता है ना, वो चीनी से ही आता है, इसलिए मैं चीनी के साथ बना रही हूँ। ये देखिए, चीनी बिल्कुल बढ़िया से मेल्ट हो गई है। चाशनी नहीं अभी हमें बनानी है, सिर्फ चीनी को हमें घोलना है। सारे ही चीजें आपको बताती जा रही हूँ, जिससे कोई भी nimbu ka achar इस बार एक ही बार में परफेक्ट बना ले बिना घंटों लगाए। और इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। इस स्टेज पर हम डालेंगे हमारा बहुत ही टेस्टी सीक्रेट वाला अचार मसाला। सारा यहाँ पर डाल देंगे और लो फ्लेम पर बिल्कुल बढ़िया से मसालों को मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना प्यारा कलर हो गया है, क्योंकि हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाला था ना, तो उसकी वजह से इसमें बढ़िया कलर आ गया। मसाला डालकर एक उबाल ले लेंगे और ये देखिए एक बॉईल आ गया है। तो बस जब एक बॉईल आ जाए उसके बाद ही हमें इसमें डालने हैं हमारे तैयार स्टीम्ड नींबू। सारे नींबू इसमें हम डाल देंगे, अच्छे से करेंगे मिक्स। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, किसी को विश्वास नहीं होगा कि आप nimbu ka achar खट्टा मीठा वाला इतनी जल्दी तैयार कर सकते हैं, मतलब मिनटों में। जनरली जो ट्रेडिशनल प्रोसेस होता है उसमें नींबू को हमें नमक डाल के रखना पड़ता है लगभग 7-8 दिन के लिए, उसके बाद फर्दर आगे की काम किया जाता है, फिर उसे दोबारा 15-20 दिन के लिए रखा जाता है। तो वो कोई मेहनत नहीं है, यानी अगर धूप नहीं भी आ रही है, अगर समय नहीं है, तो आप कम से कम इस तरह से बना करके वो ऑथेंटिक वाला टेस्ट का आनंद ले सकते हैं। और अच्छे से इस तरह से मिक्स करके बस इसमें 2-3 मिनट लो मीडियम फ्लेम पर बॉईल और ले लेंगे। बहुत ज्यादा देर तक नींबू को नहीं पकाएंगे, क्योंकि नींबू में हमने पहले ही स्टीम ली हुई थी, साथ के साथ ये फिर कड़वाहट पे आ सकता है, इसलिए बस इतना ही। और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं कि जो चीनी थी वो बिल्कुल शहद जैसी हो गई है। जरूरी पॉइंट, यहाँ पर आप प्लेट मत ढकिएगा ठंडा होने के लिए। क्या होगा कि भाप से प्लेट पर पानी आएगा, पानी वापस अचार में गिर जाएगा, तो उससे अचार खराब हो सकता है। कोई जाली ढक दीजिए और इसको पूरी तरह ठंडा होने दीजिए। जैसे जैसे ठंडा होगा इसका टेक्सचर, कलर, कंसिस्टेंसी सब चेंज हो जाएगी। यहाँ पर एक और जरूरी बात, बिल्कुल भी गर्म अचार को आपको जार में नहीं रखना है। अचार बिल्कुल सुरक्षित रहे तो उसके लिए आप हमेशा इस तरह की कांच का जार लें या कोई चीनी मिट्टी का जार लें। साथ ही जार को बढ़िया से पहले गर्म पानी से धो लें, धो करके बढ़िया से पोंछ लें और पोंछ करके धूप लगा लें या पंखे में रख दें। एकदम सूखा जार होना चाहिए। उसके बाद ये देखिए सीक्रेट ट्रिक कि आपको करना क्या है। आप लीजिए इस तरीके का एक कोयला, जिसे हम चारकोल बोलते हैं। तो बस कोयले को गैस पर इस तरह जलाइए। जब ये बिल्कुल बढ़िया से जल जाए, मतलब धुआं निकल रहा है ना इसमें से, तो बस इसको आप उतारिए, एक प्लेट पर रखिए, इस पर डालिए थोड़ी सी हींग।
इसके ऊपर हम लगा देंगे कांच का जार इस तरह। ये आपके अचार को इतनी जबरदस्त खुशबू देगा और उसको फंगस लगने से बचाएगा। बेहतरीन आपका अचार सालों साल चलता रहेगा। बहुत ही जबरदस्त टिप है, ट्राई करके देखिएगा। बस एक मिनट इसी तरह छोड़ दीजिए जब तक इसमें पूरा धुआं समा ना जाए। और बस एक मिनट बाद इस तरह हम जार को उठाएंगे। परफेक्ट, प्रॉपर हमारा जार स्टरलाइज हो गया है। अब आप इसमें अचार भर सकते हैं।
Perfect, perfect.
तो ये लीजिए हमारा इंस्टेंट बनने वाला khatta meetha nimbu ka achar बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी है, बिल्कुल तैयार। साथ ही बस खास ख्याल आप यही रखें कि जब भी इस अचार को आप निकालें, साफ चम्मच से निकालें, नमी नहीं जानी चाहिए। बहुत ही बढ़िया, यकीन मानिए इतना टेस्टी ये अचार बनता है, फायदेमंद भी बहुत होता है। बच्चों के लंच बॉक्स में आप दे सकते हैं, कभी भी रोटी, पराठा, पूड़ी, किसी चीज के भी साथ इस नींबू के अचार को आप एंजॉय कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल CookwithParul को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching CookwithParul. जय हिंद, जय भारत।